अगर आपके यहाँ भी कोई लौकी की सब्ज़ी नहीं खाता है तो एक बार लौकी की सब्ज़ी इस तरह से बनाकर देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। जो नहीं खाते हैं वो भी शौक से खाएंगे। तो लौकी की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने ली है एक छोटे साइज़ की लौकी। ध्यान रखिए, इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको ताज़ी सॉफ्ट लौकी ही लेनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर लौकी को मैंने पहले पानी से अच्छे से धो लिया। अब इसका जो छिलका है वो हम निकाल देंगे। तो ये देखिए, लौकी को अच्छे से छील करके रेडी कर लेना है आपको। तो यहाँ पर हमारी जो लौकी है वो रेडी है। अब इसका जो हेड एंड टेल पार्ट है वो हम थोड़ा थोड़ा सा काट के निकाल देंगे। और ये जो लौकी है वो एकदम सॉफ्ट है, यानी कि इसके जो बीज हैं वो हार्ड नहीं है। आपको सॉफ्ट बीज वाली लौकी लेनी है। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो अब हमने इसे दो टुकड़ों में ऐसे कट कर दिया। अब बारी आती है कि लौकी को काटना कैसे है। तो ये भी एक ट्रिक है, क्योंकि हमें इस रेसिपी में लौकी को छोटे-छोटे पीसेज में नहीं काटना है। तो ऐसे पहले दो टुकड़ों में कट किया, फिर इस तरह से हम मीडियम साइज़ के पीस करेंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़े नहीं और ज़्यादा छोटे भी नहीं। तो इसी तरह से हम सभी लौकी को काट लेंगे। तो लौकी तो हमारी रेडी है। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच के जितना, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया का पाउडर, आधा चम्मच नमक या फिर नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे। इसी में डाल देंगे एक चम्मच बेसन, जिससे हम लोग खाना खाते हैं ना, वही वाला चम्मच से मैंने एक चम्मच बेसन डाला है। अब एक दो चम्मच इसमें पानी डाल देंगे। तो मैंने एक चम्मच के जितना पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, यानी कि जो बेसन और मसाले हैं वो लौकी के ऊपर अच्छे से कोट हो जाने चाहिए। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो लौकी हमारी रेडी है। 10 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पे छोड़ेंगे। तब तक एक और मसाला तैयार करेंगे। तो मिक्सी के जार में डालेंगे एक चम्मच धनिया के बीज, आधा चम्मच जीरा, साथ में जाएगा हरी मिर्च। तो तीन हरी मिर्च को हमने रफली तोड़ के डाला है, सात आठ लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक प्याज, ये बड़े साइज़ का प्याज है जिसे हमने ऐसे रफली काट के डाला है, एक लौंग, एक बड़ी इलायची। खड़े मसाले आप डालें तो और भी डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर ढक्कन बंद करके हमने इसे पीस लिया। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो तेल गरम होने के लिए रखा कढ़ाई में, लगभग चार पाँच बड़े चम्मच तेल है। अब हम इसमें ये लौकी के पीसेज डाल देंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर लौकी को फ्राई करना है, लेकिन हम ज़्यादा तेल में नहीं फ्राई करेंगे, कम तेल में ही फ्राई करेंगे, यानी कि बस उतना ही तेल डालना है कि ये लौकी भी फ्राई हो जाए और इसी में हमारी ये जो मसाला है वो भी बन जाए। तो आप चाहें तो सैलो फ्राई कर सकते हैं पैन वगैरह में डाल के, या फिर इस तरह से कर सकते हैं। तो लौकी को अच्छे से भुनने देना है, लेकिन जब हम लौकी तेल में डालेंगे तो थोड़ी देर इसे बिल्कुल टच मत करिएगा, नहीं तो जो मसाला है वो छूट सकता है। तो देखिए मैंने एक मिनट तक बिल्कुल भी टच नहीं किया था। फिर हमें इसे अलट पलट के अच्छा गोल्डन कर, कलर आने तक फ्राई कर लिया। तो यहाँ पर हमारी जो लौकी है ऑलमोस्ट 80 परसेंट तक कुक हो चुकी है तो इसे हमने प्लेट में निकाल लिया। बचे हुए तेल में हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा और फिर हम डाल देंगे ये अपना मसाला जो हमने पीस के रेडी किया है। तो बस अब हमने फ्लेम को कर दिया है मीडियम और इस तरह से चलाते हुए हमें इसे अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका जो कलर है अच्छा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा जो प्याज का पेस्ट है वो अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर का पेस्ट और अब हम टमाटर को भी अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका कच्चापन ना ख़त्म हो जाए और साथ ही साथ तेल ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए ये भुन गया है। अब आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर और एक चम्मच डालेंगे किचन किंग मसाला। साथ में डाल देंगे एक चम्मच की जितनी कसूरी मेथी। किचन किंग मसाला की जगह आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन किचन किंग मसाला से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो थोड़ा सा पहले मैंने इसे भूना, फिर जो मसाला जार वगैरह में लगा था वो भी धुल के डाल दिया। तो अब हम मसालों को अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले हमारे बढ़िया से भुने। जब तक भूनेंगे जब तक कि इस तरह से तेल ना अलग होने लगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग होने लगा है। थोड़ा सा मैंने इसमें तीखी वाली लाल मिर्ची भी डाली है और बस अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाला बढ़िया से भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी ये मसाला लगी हुई लौकी और इसे हम बढ़िया से मिला देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। अब हम इसमें डालेंगे पानी और मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा पानी डालना है। ध्यान रखिएगा हमें इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि नमक हमने लौकी को मैरिनेट करते टाइम भी डाला हुआ था। तो बस इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे हम ढक करके पाँच मिनट तक लो मीडियम फ्लेम में पकने देंगे ताकि लौकी में जो कसर है वो भी अच्छे से पक जाएगी, साथ ही साथ मसालों का फ्लेवर भी लौकी के अंदर तक जाएगा। तो पाँच मिनट बाद lauki ki sabji ऑलमोस्ट अच्छे से कुक हो चुकी है। तो मैं आपको इसे चेक करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए एक पीस हम ऐसे लेंगे और जब इसे ऐसे करेंगे तो ये अच्छे से मैश होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपको लगे कि ये अभी कम पकी है तो आप इसे फिर और ढक के थोड़ी देर और पका लीजिएगा। और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार lauki ki sabji बनके तैयार है। ऊपर से हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यकीन मानिए गाइस, जब आप इस सब्जी को बनाएंगे तो जो लोग घर में लौकी नहीं खाते हैं वो भी शौक से खाएंगे। हाँ, ये सब्जी थोड़ी सी मसालेदार है लेकिन कभी-कभी तो बनाना बनता ही है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपको हमारी lauki ki sabji कैसी लगी हमें फीडबैक में बताना ना भूलें।